आपके घर में चुहो और चुयाओ का आक्रमन होना किसी बुरे सपने से कम नहीं है ये चुहे तबाही मचाते हैं और घर में मौजूद कुछ भी खा जाते हैं अब मैं आपको बताऊंगी कि घर में मौजूद प्राकृतिक चीजों से चुहो से कैसे चुटकारा पाया जा सकता है फुदीने का तेल आपको बस इतना करना है कि रुई का एक छोटा सा तुकडा ले और इसे थोड़े से फुदीने के तेल में डुबाए अब इसे अपने घर के सभी संभावित कोनों और दरारों पर रगड़े खास कर चुहों से प्रभावित शेतर में चुहे फुदीने के तेल की तेज गंद बरदाश नहीं कर पाते इसलिए ये उन्हें दूर भगाने में मदद करते हैं इस उपाई को सब्टा में कई दिनों तक दोहराईए लाल मिर्च के तुपड़े इचालियन जैसे पीजा और अन्यक खाने के साथ भी हम इसका इस्तमाल करते होंगे बस अपने घर के सभी कोनों और ठिकानों पर कुछ मिर्च के टुकड़े छिड़के ऐसा माना जाता है कि इसका असर उनकी सास लेने पर पड़ता है लेकिन अगर वे गलती से इसे खा ले तो ये घातक हो सकता है इसे सब्टा के दौरान अक्सर करे प्याज आप चुहों से प्रभावित सभी शेत्रों में कुछ स्लाइज प्याज के रख सकते है चुहों को प्याज की तीकी गन बर्दाश नहीं होती है हाला कि आपको इन तुकड़ों को हर दो दिन में नए तुकड़ों से बदलना होगा क्योंकि ये सड़ जाते है लसुन ये प्रयोग करने में आसान है आप बस लसुन की कुछ कलिया कुछ निश्टत सानों पर रख सकते है या कुछले हुए लसुन और पानी का घोल तयार कर सकते है और फिर इसे इन कीटों के संभावित प्रवेश बिंदूओं पर स्प्रे करे चुहे इसे बरदाष नहीं कर पाएंगे और चले जाएंगे बस अपने घर के आज पास तेज प्त्य के कुछ चोटे तुगड़े रखे तेज प्त्य चुहो को आकर्शित करते हैं क्योंकि वे सोचते हैं कि ऐसी चीज खाने हैं जो खा सकते हैं हाला कि जब वे इसे खाते हैं, तो वे इसको निगल जाते हैं और कुछ ही मिंटों में मर जाते हैं। बस अपने घर के चारों और तेजपत्रे के कुछ दुक्ड़े रखें और देखें कि ये कैसे काम करता है। इन पांच मिंदों को जरूर आजमाएं।